सरस्वती जो निकली उसके किनारे बहुत सी बाते हो गई वेदों अव्यास जी ने वहाँ और अपनी गुफा बनाई वहाँ पर महाभारत लिखा हो सकता है पुराणों की रचना वेदों की विवाग वगरे वहीं से निकले हो नई मिशारण्ड में अंतिम रूप दिया गया ह लेकिन उस नदी के साथ यह हमारा सारा इतियाश जुड़ा है सरस्वती नहीं आए कहने से एक लेखनी के फराटे में हमारे पुर्वत जो कुछ कह रहे थे वो सब जूट है यह हो जाता है यह सब तुमारी बाते कपोल कलपी था यहीं हमको बताया अंगरेजों नहीं पताया तुम्हारा कोई रणगवरों नहीं दनगवरों नहीं सारे और भंके नशने घड़्रियों में गढ़ए गीत है उसी को तुम तुमारे पूरुज मूर्ग थे उनको कुछ पता नहीं था सब कुछ दुनिया ने तुमको दिया तुमने लिया और दुनिया की नोकरी की तुम इसी लायक हो यही उनको हमारा मन इसी बनाना था इसी लिए उन्होंने किया सरस्वती मिलने से यह सारा कुछकर मायायाल नश्ट हो जाता है जैसे नीम खुलने से दुस्वपन तूटता है वैसे एक शण में सारी बाते प्रफा दपा हो जाते हैं और यह प्रमाण मिल रहे हैं जुशी जी ने बहुत विस्तुत प्रकास सब बातों पर डाला है और इसलिए इस सरस्वती का फिर से प्रवाईत होना यह आवश्यक्ता है प्रमाणित होना यह पहली आवश्यक्ता है लेकिन फिर से प्रत्यक्ष प्रमाण तो गुपत सल्यला जहाँ है अंता सल्यला जहाँ है इंसेट के चित्र तो कहते हैं कि अंदर एक बहुत बड़ा प्रवा आज भी प्रवामान है अगर ऐसा है तो हम अपने प्राचियन संस्कृति को अपने पूर्वजों के मुल्यों को अपने मानव धर्म को सनातन धर्म को याद करे और युगानुकुल रचना अपने जीवन की उनी मुल्यों पर कर सके क्योंकि वही मुल्या सारी दुनिया को आवश्यक है